नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर jharkhand से आपको बता रहे हैं, जहां jharkhand की सियासत में आज का दिन काफी ज्यादा अहम है और मुसीबत भरा है jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren के लिए। जमीन घोटाले में आज Hemant Soren से पूछताछ होनी थी। ईडी के अधिकारी सीएम आवास पहुंच भी गए हैं और पूछताछ शुरू भी हो चुकी है। लेकिन पूछताछ से पहले जरा तस्वीरें देखिए कि किस तरह से जेएमएम के कार्यकर्ता झंडा लेकर सड़क पे उतर आए, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसको देखते हुए पूरे Ranchi में धारा 144 रात 10 बजे तक के लिए लगा दी गई है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या आज Hemant Soren की गिरफ्तारी होगी, और इस बात की आशंका खुद Hemant Soren को भी है, जेएमएम को भी है, जिसको लेकर पूरी तैयारी कर ली गई है। सुबह से ही लगातार बैठकों का दौर जारी है, अलग-अलग गुटों में बैठकें भी चल रही है। पर सवाल यह है कि अगर Hemant Soren गिरफ्तार होते हैं तो jharkhand का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। हालांकि चर्चा इस बात की हो रही है कि kalpana soren को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, लेकिन बड़ी खबर आपको बता दें, kalpana soren के नाम पर महागठबंधन में बवाल की खबरें सामने आ रही है। तो jharkhand से तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हुए हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. पूछताछ जो है आज शुरू हो चुकी है, ईडी के अधिकारी पहुंच चुके हैं सीएम आवास में। क्या माना जाए कि क्या आज गिरफ्तारी हो जाएगी?
देखिए, जो सिग्नल्स आ रहे हैं, जो Hemant Soren को भी मालूम है, पूरे देश को मालूम है कि आज इनकी गिरफ्तारी होगी और गिरफ्तारी होने के बाद चीफ मिनिस्टर के पद से ये इस्तीफा देंगे।
जी।
कम से कम ये व्यक्ति केजरीवाल से बेहतर है। केजरीवाल तो बेशर्मी की पराकाष्ठा है, गिरफ्तार किया नहीं गया है, पहले कह रहा मैं जेल से ही चलाऊंगा सरकार। ये आदमी में कम से कम इतनी तो मोरालिटी बाकी है कि ये कह रहा है कि अगर ईडी पकड़ के ले गई तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, कोई और बनेगा। लेकिन यही पेच फंस गया। इस वक्त जो खबर आ रही है और जिसके बारे में capital TV पिछले तीन दिनों से बोलता आ रहा है कि झामुमो, jharkhand मुक्ति मोर्चा और Congress पार्टी टूट की कगार पे है, तो ये अपनी पत्नी को, kalpana soren को चीफ मिनिस्टर बनाना चाह रहे हैं और कागज पे दस्तखत भी कर लिया गया है, लेकिन इसका कोई वैल्यू नहीं है। कागज पे दस, जो समर्थन पत्र जो है kalpana soren के नाम से विधायकों के द्वारा करवाया गया है, लेकिन अब खबर आ रही है कि दो-दो पेपर के ऊपर साइन कराया गया। दो पेपर पे क्यों? क्योंकि kalpana soren, Hemant Soren की पत्नी के नाम पे jharkhand मुक्ति मोर्चा के करीब 10 ऐसे विधायक हैं जो उस पर एग्री नहीं कर रहे हैं, लेकिन Hemant Soren ने प्लान बी भी बना रखा है। दो कागज पे साइन करवाया गया है ब्लैंक पेपर पे, और ये बताया जा रहा है एक तो kalpana soren के नाम पे और दूसरा चंपई सोरेन के नाम पे इन्होंने साइन करवाया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि Hemant Soren जैसे ही गिरफ्तार होंगे, jharkhand मुक्ति मोर्चा में राजनीति का नया चैप्टर खुल जाएगा।
ये बताया जा रहा है कि छह ऐसे विधायक हैं जेएमएम के ही जो ही इस बात से सहमत नहीं है कि कल्पना को सीएम बनाया
देखिए, छह नहीं, इसकी संख्या गिरफ्तारी के बाद 12 से ज्यादा होगी। अभी तो 10 है, लेकिन अभी एक और बड़ी खबर आ रही है कि Congress पार्टी में भी विद्रोह शुरू हो गया है। ये बात capital TV 3 दिन से कह रहा है कि Congress पार्टी जैसे ही Hemant Soren गए सीन से बाहर हुए और Congress पार्टी और jharkhand मुक्ति मोर्चा में नई चर्निंग और टूट फूट की जो है का सिलसिला शुरू हो जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी, यही बड़ा सवाल है।
होगी या नहीं होगी,
तो देखिए, अभी अभी खबर आ रही है कि ईडी ने सीधे सीधे jharkhand के डीजीपी और चीफ सेक्रेटरी से यह गुजारिश की है कि ईडी के दफ्तर और चीफ मिनिस्टर के आवास की सुरक्षा बढ़ा बढ़ा दी जाए और दोनों ही ऑफिस के 50 मीटर के रेडियस में वहां पे 144, 144, मतलब वहां पे भीड़ को इकट्ठा ना हो, इसकी व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। सेंट्रल फोर्स का भी इस्तेमाल किया जाएगा और इसलिए ये बताया जा रहा है कि टेक्निक वही है ईडी का।
लेकिन ईडी के अधिकारी आज जब सीएम आवास पे पहुंचे तो हेलमेट लेके गए हैं, ये हेलमेट लेके क्यों पहुंचे हैं?
देखिए, ये खबर आ रही है कि जैसा कि आपने तस्वीरों में भी दिखाया कि jharkhand मुक्ति मोर्चा के जो कार्यकर्ता हैं वो जमा हो रहे हैं, कहीं कोई भगदड़ ना हो जाए, क्योंकि आप देखिए हर जगह हर स्टेट में अभी कुछ दिन पहले बंगाल में क्या हुआ, ये टीएमसी के गुंडों ने ईडी की टीम के ऊपर हमला कर दिया। तो उन सब चीजों से बाकायदा बचने के लिए इस तरह की कार्रवाई की जा रही है। 144 की तो मांग कर ले,
मतलब किसी भी सिटिंग सीएम को अरेस्ट करना इतना आसान नहीं है, उसके पीछे की ये सारी तैयारी।
बिल्कुल बिल्कुल आसान नहीं होता है और उसके कार्यकर्ता आ जाते हैं, बहुत सारी चीजें होती है। लेकिन जिस तरीके से सेंट्रल फोर्स की तैनाती की गई है, जिस तरीके से सुरक्षा बढ़ाई गई है, जिस तरीके से 144 लगाया गया है, तो मैं बता रहा था कि वही टेक्निक वही पुराना है कि जैसे संजय सिंह के घर गए, पूछताछ किया, आठ दस घंटे पूछताछ किया और शाम होते होते जब ऐसा लगता है कि भाई कार्यकर्ता लोग भी थक गया तो उनको उठा करके लेके चले जाएंगे। तो उठा के कहाँ लेके जाएंगे? ये तो दिल्ली नहीं है, Ranchi है, वहां भी पहुंच जाएंगे ये लोग। तो इसलिए सीएम आवास के पास 144, वहां पे सेंट्रल डिप्लॉयमेंट, वहां पे जो है सुरक्षा की व्यवस्था, और ईडी दफ्तर में भी यही काम, मतलब Hemant Soren को वहां से उठा के ईडी दफ्तर ले जाया जाएगा। लेकिन उसके बाद जो खेल होगा उसके बारे में ये जानना और समझना जरूरी है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के अंदर ही विद्रोह, वहां पे अभी तो छह लोग खुल के आ गए हैं, गिरफ्तार होते होते ये बारह से पंद्रह की संख्या चली जाएगी, क्योंकि राजनीति का खेल ही ऐसा है।
तो सरकार बच पाएगी या नहीं?
सरकार बचेगी नहीं बचेगी, लेकिन वहां पे एनडीए की सरकार बनेगी ऐसा तो साफ-साफ दिख रहा है, क्योंकि पार्टी टूटेगी, टूट फूट होगी। और उसके बाद मैं आपको बता दूं, बहुत ही थिन मार्जिन है। ऐसा नहीं कि Hemant Soren के पास बहुत सारी सीटें हैं जिसकी वजह से वो बच जाएंगे, वो उस तरह का सीन नहीं है। यहां बहुत ही थिन, बहुत ही मिनिस्क्यूल मेजोरिटी में ये लोग सरकार चला रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के पास भी पर्याप्त संख्या है। और अगर Congress पार्टी से जो खबर आ रही है कि Congress पार्टी के कुछ लोग जो है वो पार्टी छोड़ने के लिए बेताब हो रहे हैं।
लेकिन Hemant Soren ने कल जो इतनी मेहनत की, लगातार बैक टू बैक बैठकें की हैं, सारे विधायकों से प्लेन पेपर में साइन करवाया गया और बताया जा रहा है कि कल सभी को सर्किट हाउस में ही रोका गया था, बाहर कहीं जाने भी नहीं दिया गया। तो ये जो मेहनत है ये किस लिए किया गया?
देखिए, ये मेहनत तभी तक ये है जब तक ये बाहर है। लोग लिहाज कर रहे हैं कि भाई गिरफ्तार नहीं हुआ तो, तो अगर गिरफ्तारी से पहले ही कोई नेता अपने मन की बात सामने कर दे और कल हेम-, Hemant Soren जो है वो गिरफ्तार नहीं हो तो वो तो ना घर करेगा ना घाट करेगा। It is just wait and watch situation है कि गिरफ्तार हुए नहीं। झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है उसकी जो पतंग जैसे लहराता है ना कटने के बाद, वो झारखंड मुक्ति मोर्चा का हालत होने वाला है और यही हाल Congress पार्टी का भी होने वाला है। कहने का मतलब ये है कि एक बहुत ही अनिश्चित तरीके से, और ये भी जानना जरूरी है कि आप देखिए क्या-क्या कहानी पीछे से चल रही थी। सारी मीडिया जो है वो परेशान थी, चालीस घंटे से कहाँ गायब है। कल ही हमने बताया था कि वो सड़क के माध्यम से जा रहे हैं, तो आज मीडिया वालों को मालूम चला है कि भाई सड़क के माध्यम से गए, वो बाकायदा बिना सिक्योरिटी के कार में जो है वो यहाँ से निकले। ये भी बताया गया कि वो दिल्ली में अलग-अलग नेताओं से बातचीत करने के लिए बेकरार थे, लेकिन बातचीत का समय ऑलरेडी खत्म हो चुका। इनको ऑफर दिया गया था बातचीत करने के लिए, इनको मौका भी दिया गया था। जिस वक्त वहां छत्तीसगढ़ में इलेक्शंस हो रहे थे, मध्य प्रदेश में चुनाव हो रहे थे, प्रधानमंत्री मोदी बाकायदा Ranchi आकर के बिरसा मुंडा की शताब्दी को सेलिब्रेट कर रहे थे। अगर बात होनी थी तो उस वक्त होना था, अब तो इनके खिलाफ पूरी बिसात जो है, द गेम हैज टर्न।
लेकिन इनके सहयोगी नेता सब कहा गए, विपक्षी गठबंधन में शामिल है, इतनी मुसीबत की घड़ी है, किसी को तो आगे आके कुछ बोलना चाहिए।
भाई विपक्षी में है कौन? कौन है इंडी गठबंधन में? एक बंदा है जो उधर सीमांचल और बंगाल के बॉर्डर के ऊपर जो है वहां पे वो फोटो शूट करवा रहा है। वो राजा बाबू एक गोविंदा की फिल्म आई थी, तो कभी पगड़ी बांध के किसान बन जा रहा है, तो कभी ड्राइवर बन जा रहा है, कभी ट्रैक्टर चला रहा है, पता नहीं क्या क्या करने में ये लोग लगे हुए हैं। सामने लुटिया डूब रही है, इंडी गठबंधन खत्म हो रहा है और इनको मीम्स बनाना है, इनको जो है रील्स बनाना है, इनको जो है तस्वीरें खिंचवानी है। तो इस तरह के से उनके साथ खड़ा भी होगा कौन? कौन आकर के क्या बोलेगा? और सबको डर भी लगता है, केजरीवाल बोलेगा, मालूम चला ज़्यादा बोले कल उसके घर पहुंच गए। भाई ये आप ये समझिए कि शरद पवार बोलेंगे, उनके ऊपर भी केस चल रहा है, उनके खानदान के ऊपर। ये उद्धव ठाकरे पूरा का पूरा कुनबा जो है वो ईडी के और सीबीआई के रडार पे है, तो बोलेगा कौन? अभी बोलने वाले हैं कि लालू यादव थे, तो कल जो है पसीना छूट गया उनका, थर थर कांपते हुए वो ईडी के दफ्तर से बाहर निकले हैं, तेजस्वी यादव भी नप गए। भाई बोलेगा कौन? यहां तो एक से एक कलाकार हैं आपस में। मैं आपको बताऊं, अभी कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू सीताराम येचुरी का था और वो बड़ा ही कैजुअल किस्म का इंटरव्यू आजकल यूट्यूब पे करते हैं लोग। उसमें येचुरी से पूछा गया कि आप ये बताइए कि देश के सबसे टॉप पांच भ्रष्ट नेता कौन है? मालूम है क्या उन्होंने कहा? बोले यार ये सवाल का जवाब मत पूछो। बोले नहीं नहीं, नहीं बताइए ही। बोले तुम मरवाओगे मुझे, मैं नहीं किसी का नाम ले सकता। तो वो बोले भाई क्यों नहीं ले सकते? बोले मैं कैसे नाम लूं, ये तो सारे लोगों के साथ मैं खुद गठबंधन कर रहा हूं, इंडी गठबंधन में मैं साथ में हूं, मैं उनका नाम ले लूंगा कि ये लोग भ्रष्ट हैं, मुझे इंडी गठबंधन से बाहर निकाल देंगे। तो जो लोग इनके साथ खड़े हैं वो कह रहे हैं चीख चीख के कि सब के सब बेईमान हैं। तो ईडी को तो रुकने की कोई आवश्यकता नहीं है। तीन चार घंटे और, और jharkhand में एक नई मुसीबत जो है वो आने वाली है।
धन्यवाद सर जानकारी के लिए। तो jharkhand की सियासत के लिए आज का दिन काफी ज्यादा अहम है, क्योंकि मुख्यमंत्री Hemant Soren से ईडी के अधिकारी पूछताछ के लिए सीएम आवास पहुंच गए हैं। पूछताछ शुरू हो चुकी है और बताया जा रहा है कि कभी भी किसी भी वक्त Hemant Soren को ईडी के अधिकारी गिरफ्तार कर सकते हैं। तमाम बड़ी अपडेट आपको jharkhand से बताते रहेंगे। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।